Hello students, let us start with again the chapter solution. Today's topic is vapor pressure of liquid solution. देखिए प्रीवियस टॉपिक्स में हमने स्टडी कर लिया था सॉल्यूशन और उसके वेरियस टाइप्स और फिर उसकी जो टर्म्स थी हमारी मोलैलिटी, मोलैलिटी, मोलैरिटी, नॉर्मेलिटी और mass fraction, mole fraction etcetera with numericals हमने कर लिए थे। तो आज का टॉपिक हमारा वेपर प्रेशर है बच्चों, लिक्विड सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर। वेपर प्रेशर क्या होता है भाई सभी जानते होगे आप। लिक्विड सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर हमने बताना है। तो पहले देखिए डिस्कस करते हैं लिक्विड सॉल्यूशन क्या होते हैं। तरल विलयन यानी the solution in which solvent is in liquid state. बड़ा इजी है। ऐसे सॉल्यूशन जिनमें हमारा सॉल्वेंट क्या होता है, हमारा विलायक क्या होता है, लिक्विड स्टेट में होता है। सॉल्यूट तो किसी भी स्टेट में हो सकता है, लेकिन हमारा सॉल्वेंट किसमें होगा, लिक्विड स्टेट में होगा। However solute can either will solid, liquid और गैस। चलिए अब आपको इसके बारे में भी पता होना चाहिए भी वोलेटाइल सब्सटेंस क्या होते हैं। ये टॉपिक के बेसिक हैं बच्चों, जो नेक्स्ट टॉपिक हमारा जो एडवांस टॉपिक आएगा ना, तो उसके बेसिक क्लियर होंगे तभी वो अच्छी तरह से आपको समझ आ पाएगा। तो देखिए वोलेटाइल सब्सटेंस क्या होते हैं, वाष्पशील पदार्थ। देखो नाम में ही लिखा हुआ है, बड़ा इजी लगता होगा आपको। वाष्पशील का मतलब क्या है बच्चों, जिसके वाष्प बनते हैं जल्दी, जिसके वेपर इजीली बन जाते हैं, है ना, खुद जिसके वेपर रूम टेम्परेचर पे इजीली बन जाते हैं। The substance which produce vapour easily, ऐसे पदार्थ जिनके वाष्प जल्दी बन जाते हैं, आर कॉल्ड वोलेटाइल सब्सटेंस, उनको हम वाष्पशील पदार्थ कहते हैं। जनरली हमारे लिक्विड क्या होते हैं बच्चों, जनरली बोला मैंने, सभी नहीं होते, कभी आप सभी पे अप्लाई कर दो। Generally liquids are volatile substance. Generally हमारे जो लिक्विड होते हैं वो क्या होते हैं, वाष्पशील सब्सटेंस होते हैं। जैसे वाटर है, वाटर के वेपर बन जाएँगे, पेट्रोल है, पेट्रोल के वेपर बन जाएँगे, डीजल है, डीजल के वेपर बन जाएँगे, है ना। चलिए आगे नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस बताने हैं बच्चों क्या होते हैं। Let us discuss the second term, non volatile substance, अवाष्पशील पदार्थ। नॉन वोलेटाइल का मतलब क्या है भाई, अवाष्पशील पदार्थ जिसके वाष्प जल्दी ना बनते हों, जिसके वाष्प जल्दी ना बनते हों। जैसे मेरे पास the substance which can produce vapours, अब जो विच कैन नॉट प्रोड्यूस, अब की बारी नोट लगा दो भाई, जिनके वेपर नहीं बन पाते हों। जनरली हमारे सॉलिड क्या होते हैं, नॉन वोलेटाइल। यहाँ पर भी जनरली लगाया गया अभी, जनरली सॉलिड हमारे नॉन वोलेटाइल होते हैं, जैसे शुगर है, साल्ट है। आपने देखा होगा ना, जो भी शुगर हमारे पास, जैसे ये बीकर है मेरे पास, इस बीकर में मेरे पास वाटर है, फिर इसमें मैं क्या डाल दूँ, शुगर डाल दूँ, तो क्या बन जाता है, एक सॉल्यूशन होमोजेनियस मिक्सचर बन जाता है। तो इसके जो अंदर क्या है, इसके जो वेपर बनेंगे तो वाटर तो निकल जाएगा, बट शुगर इसके अंदर ही रहेगा, उसको इजीली सेपरेट किया जा सकता है मिक्सचर को, है ना।
चलिए आगे। Now we have to study the vapour pressure of liquid solution in which solute is either solid, या तो सॉल्यूट हमारा क्या है अब इस टॉपिक में सॉलिड है, नॉन वोलेटाइल है, या फिर हो सकता है लिक्विड जो वोलेटाइल है। तो हम दोनों के लिए वेपर प्रेशर कैलकुलेट करना भी सिखाएँगे आपको, सब कुछ सिखाएँगे इस टॉपिक में, बेसिक से लेके एडवांस तक सब कुछ ए टू जेड। देखिए let us discuss with vapour pressure. मैं समझाता हूँ वेपर प्रेशर क्या होता है। जैसे मेरे पास ये बीकर है बच्चों, देख लीजिए, ये बीकर हमारे पास है, इसके अंदर कोई लिक्विड है। अब उस लिक्विड में क्या होता है, कुछ पार्टिकल है ना, ये देखो ये पार्टिकल होते हैं कुछ छोटे छोटे पार्टिकल्स। इन पार्टिकल्स के अंदर क्या है, कुछ पार्टिकल्स तो यहाँ ऊपर हैं सरफेस पे, है ना, कुछ पार्टिकल बिल्कुल अंदर हैं इसके। तो जो सरफेस वाले पार्टिकल है ना, उनमें बाइंडिंग फोर्स कम है थोड़े से, इसलिए इनके वेपर जल्दी बनेंगे भाई। तो वेपराइजेशन क्या होता है, जनरली सरफेस पे होने वाला फिनोमिना है, जबकि बुल्क जो अंदर का जो पार्ट है बॉडी का, इस बीकर का, उसको मैं बुल्क बोलूँगा। बुल्क का मतलब इसके अंदर, यहाँ पे वेपर नहीं बनेंगे इसके, पहले सरफेस पे बनते हैं ना, वेपराइजेशन कहाँ होता है, सरफेस पे होता है। लेकिन अगर मैं बॉइलिंग की बात करूँ तो boiling throughout the whole container, boiling में सारा का सारा कंटेनर यूज़ होगा भाई, ठीक है। तो चलिए देखिए वेपर प्रेशर क्या होता है। वेपर प्रेशर को मैं अगर हिंदी में टर्म आपको बताऊँ तो इसको क्या बोलेंगे, वेपर मीन्स वाष्प, वेपर मीन वाष्प, प्रेशर मीन दाब, यानी वाष्पों के द्वारा लगाया गया जो दाब है बच्चे, उसको क्या बोलते हैं, वेपर प्रेशर, है ना। क्या ये खुले कंटेनर में लगता है? नहीं भाई। तो कंडीशन इज, फर्स्ट कंडीशन क्या है, कंटेनर शुड बी क्या होना चाहिए, कवर्ड, या फिर ये कंटेनर हमारा क्लोज होगा, ऊपर से कंटेनर बंद होगा तभी इसके वेपर बनेंगे और वेपर प्रेशर एग्जर्ट करेंगे। उसको हम माप भी सकते हैं, इंस्ट्रूमेंट लगा के चेक कर सकते हैं कितना वेपर प्रेशर है। The pressure exerted by the vapours, ध्यान से समझना बच्चों, ये डेफिनेशन रटनी नहीं है बल्कि समझनी है आपको। The vapour exerted by the, the sorry the pressure exerted by the vapours, ऐसा दाब जो वेपर्स के द्वारा लगाया जाता है, वाष्पों के द्वारा लगाया जाता है, present in equilibrium with liquid state at a particular temperature, जो हमारा लिक्विड के साथ इक्विलिब्रियम में होता है, एक पार्टिकुलर टेम्परेचर पे होता है, तो उसको हम वेपर प्रेशर बोलते हैं। ये चीज़ें आपको समझ में नहीं आई होंगी, यहाँ तक आ गया होगा ऐसा प्रेशर जो वेपर के द्वारा एग्जर्ट होता है, ये समझ में नहीं आया होगा equilibrium with liquid state particular temperature. इसको मैं समझाता हूँ, देखो एक्सप्लेनेशन देता हूँ इसको आपका। है vapour pressure is generally measured by, अब किस इंस्ट्रूमेंट से मापा जाता है वेपर प्रेशर भाई, आपको बता दूँ आपके नॉलेज के लिए, जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है ना, एटमॉस्फेरिक प्रेशर वो किससे मापा जाता है बच्चों? जनरली आपने सुना भी होगा, बैरोमीटर से। किससे मापा जाता है? बैरोमीटर से। लेकिन ये मेरा कौन सा प्रेशर है भाई? Vapour pressure. तो वेपर प्रेशर को मापने के लिए मैं यूज़ करूँगा मैनोमीटर का। किस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करूँगा? Generally manometer. मैनोमीटर मेरा क्या है? वेपर प्रेशर माप देगा किसी भी गैस का। तो let us understand the concept of vapour pressure. समझते हैं वेपर प्रेशर का कंसेप्ट किस तरह से आपको इजीली आता है समझ में। देखो जैसे मेरे पास क्या है, ये एक कंटेनर है भाई अपने पास। क्या है अपने पास? एक कंटेनर है बच्चों, ठीक है। ये अपने पास क्या है, एक ये मान लिया मैंने, मेरे पास एक कंटेनर है भाई। अब मैंने क्लोज कंटेनर बना दिया, बंद कर दिया ना ऊपर से। ये इस कंटेनर में कुछ लिक्विड है बच्चों, है ना, ये लिक्विड है। इस लिक्विड के ऊपर क्या है, इसके वेपर बने हुए हैं, देखो ऊपर ही बनेंगे ना वेपर लिक्विड के सरफेस के ऊपर बिल्कुल। तो ये जो वेपर है बच्चों, यहाँ पे मैंने एक मैनोमीटर लगा दिया भाई, ये देखो ये मेरे पास एक मैनोमीटर है, ये लगा दिया मैंने एक मैनोमीटर। इस मैनोमीटर के अंदर मरकरी भरी होती है भाई, ये आप लिखा हुआ मैंने यहाँ पे एच जी मरकरी है, ठीक है। तो मैनोमीटर हमारा ऊपर से बंद है, ये, ये भी ओपन भी होता है। तो ये मैनोमीटर हमारा क्या है, जितना भी वेपर प्रेशर एग्जर्ट होता रहेगा तो ये मरकरी का लेवल क्या है, नीचे से ऊपर की तरफ जाता रहेगा। यानी अब क्या करें, एक पार्टिकुलर टेम्परेचर की बात की गई थी, तो ये साइडों में क्या लगा दिया मैंने, ये साइडों में है जो थर्मोस्टेट बोलते हैं इसको, thermostat. Thermo means temperature, state means यानी एक तरह से उसको स्थिर रखेगा, ये टेम्परेचर को कांस्टेंट रखेगा, चेंज नहीं होने देगा अभी, ठीक है। इसको थर्मोस्टेट बोलते हैं। अब ध्यान से देखें आप क्या होगा इसके अंदर, वेपोराइजेशन, यानी इस प्रोसेस के अंदर वेपर फॉर्म होंगे, वाष्पीकरण होगा। फिर क्या होगा, अब वेपर जो बनेंगे तो उनकी काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा है तो ये मरकरी का लेवल हाई हो जाएगा, लेकिन कुछ समय के बाद उनकी एनर्जी अगर कम हो जाएगी तो ये वेपर क्या है, क्या होगा बच्चों, ये वेपर दोबारा से क्या है, लिक्विड में बदलना शुरू हो जाएँगे। एक बार वेपर बन गए, दूसरी बार लिक्विड में स्टार्ट हो गए बदलना, है ना, ठंडे होने के बाद। इसका मतलब कंडेंसेशन क्या होता है, कंडेंसेशन को हिंदी में आपने पढ़ा होगा, कंडेंसेशन को क्या बोलते हैं भाई, संघनन। क्या बोलते हैं, संघनन, ठीक है। तो चलिए देखिए एक बार, अब बताता हूँ आपको the process of conversion of vapour. दोबारा से वेपर हमारे लिक्विड में चेंज हो गई, तो यहाँ पे क्या हो गया बच्चों, rate of vaporization is equal to rate of condensation. देख रहे हो ना आप, ये इक्विलिब्रियम आ गया यहाँ पे, इक्विलिब्रियम यानी रेट ऑफ वेपराइजेशन किसके इक्वल हो गया, रेट ऑफ कंडेंसेशन। मैंने लिखा देखो नीचे, इक्विलिब्रियम की स्टेट आ गई यहाँ पे।
सो, इसलिए मैंने बताया आपको कि यहाँ पे टेम्परेचर तो कौन पर्टिकुलर कब हो गया भाई, जब हमारे पास थर्मोस्टेट लग गया था इसमें, है ना। तो थर्मोस्टेट के कारण तो क्या है, मेरा टेम्परेचर पर्टिकुलर है और इक्विलिब्रियम यहाँ पे आ गया। अब इक्विलिब्रियम आने के बाद यहाँ देखो बच्चों, पहले ये यहाँ तक लेवल था इसका, अब लेवल इतना यहाँ पे मेरे पास क्या है, पहले इतना लेवल बढ़ा था, बाद में लेवल वहीं पे आ गया। तो कहाँ से लेवल बढ़ा है, इस एरिया से। देखो इतना एरिया है ये बच्चों, इस एरिए को यहाँ पे ही हमारा यही क्या है, इसका वेपर प्रेशर जो मैनोमीटर से मैंने निकाला है। तो ये कब वेपर प्रेशर आया है बच्चों, जब इक्विलिब्रियम आ गया है। So this equilibrium, at this equilibrium we can measure the vapour pressure. सभी को समझ में आ गया होगा भाई। अब देखो वो ऊपर डेफिनेशन जो आपको बताई थी मैंने, देखो द प्रेशर, अब देखो the pressure exerted by the vapours present in equilibrium, जो हमारा इक्विलिब्रियम में प्रेजेंट है liquid, with the liquid state at a particular temperature is known as vapour pressure. Clear हो गया होगा बिल्कुल ही। चलिए आगे, यहाँ पे हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक आता है बच्चों वो देखें भाई, इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे। अब हम क्या करते हैं इस नेक्स्ट टॉपिक में, पार्शियल ये measurement of vapour pressure liquid liquid solution, यानी वेपर प्रेशर की मेजरमेंट करेंगे बच्चों। थर्टीन पेज आना चाहिए भाई, इसके बाद फोर्टीन आ गया, ये देख लेते हैं, ये सॉरी ये पेज थोड़ा सा उल्टा हो गया यहाँ पे, तो आप इसको इसी तरह से समझ लें, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब देखो नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है, factors affecting the vapour pressure, ये पढ़ेंगे पहले हम। अब ये जो वेपर प्रेशर हमने स्टडी किया है, वेपर प्रेशर, इसको कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं, कौन-कौन से कारक इसको प्रभावित करते हैं, किससे ये बढ़ेगा और किससे ये घटेगा, तो ये भी समझो भाई। Vapour pressure is directly proportional to the number of vapour on the surface of liquid. सीधी सी बात है। देखो ये अपना कोई वेसल था, इस वेसल में लिक्विड था, लिक्विड के ऊपर क्या है, वेपर बने हुए थे। तो ये वेपर जो बने हुए, जितने वेपर बनेंगे बच्चों इस एरिया में, देखो in this area how many vapours formed that increases the vapour pressure, है ना। जितनी मेजोरिटी हमारी वेपर्स की होगी, जितने वेपर ज़्यादा होंगे उतना ही वेपर प्रेशर ज़्यादा होगा, यही चीज़ तो बताई गई है। और इसमें किस में पढ़ा हमने, नेचर ऑफ लिक्विड। तो लिक्विड की नेचर पे भी तो डिपेंड करता ना, लिक्विड हमारा कैसा है, उसके वेपर जल्दी बनते हैं या फिर लेट से बनते हैं, ये किस पे डिपेंड करेगा, उस लिक्विड में जो बाइंडिंग फोर्स है ना, उस लिक्विड में जो बाइंडिंग फोर्स है, जो उसको बाइंड करते हैं लिक्विड को, उनकी नेचर कैसी है। अगर वो स्ट्रॉन्ग फोर्सेज हैं बच्चों तो वेपर क्या है, नहीं बनेंगे, कम बनेंगे, इसका मतलब वेपर प्रेशर कम होगा। अगर उनके बीच में इंटरेक्शन है, जो उनके बीच में जो फोर्सेज हैं, बाइंडिंग फोर्स हैं, अगर वो वीक हैं तो वेपर प्रेशर ज़्यादा होगा। समझे ना, नहीं समझे तो देखो एक एग्जांपल लेते हैं। जैसे मेरे पास वाटर है एच टू ओ, एच टू ओ के अंदर क्या है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, है ना। हाइड्रोजन बॉन्डिंग में क्या होता है, स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग मानी जाती है। इसका मतलब यहाँ पे वेपर इसके क्या है, कम बनेंगे, ठीक है। अब मेरे पास है क्या है, सी सी एल फोर है, कार्बन टेट्राक्लोराइड नॉन पोलर है, और इसके अंदर क्या है, वीक वैंडरवाल फोर्सेज होते हैं। कैसे फोर्स होते हैं बच्चों, वीक वैंडरवाल फोर्सेज। तो बताओ इसके वेपर जल्दी बनेंगे, इसका मतलब वेपर प्रेशर क्या होगा, ज़्यादा होगा। समझ गए कंसेप्ट को। तो देख लीजिए कि vapour pressure is directly proportional to the number of vapour on the surface of the liquid. जितने ज़्यादा वेपर बनेंगे उतना ही ज़्यादा वेपर प्रेशर होगा। Number of vapour on vapour formation depend upon the intermolecular forces, बताया था अभी। सॉल्वेंट सॉल्वेंट और सॉल्यूट सॉल्वेंट के बीच में किस प्रकार के फोर्सेज हैं, strong the intermolecular forces, lesser will be the formation of number of vapours, बताया था अभी आपको, समझाया था। जितना स्ट्रॉन्ग इंटरमोलिकुलर फोर्स होगा उतना ही कम वेपर बनेगा, है ना, वेपर प्रेशर भी कम होगा, vapour pressure will be less and vice versa. Vice versa का मतलब इसका उल्टा कर दो, अगर इंटरेक्शन हमारा स्ट्रॉन्गर की जगह क्या है बच्चों, वीक, कैसा है, वीकर है, तो वीकर के केस में क्या होगा भाई, अब वेपर प्रेशर हमारा यहाँ पे लेस है, वहाँ पे मोर हो जाएगा, है ना। चलिए सेकेंड फैक्टर हमारा है इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, तापमान का प्रभाव। देखो बच्चों, आप जानते हो टेम्परेचर जैसे ही इंक्रीज होता है ना, तो काइनेटिक एनर्जी मॉलिक्यूल्स की क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, है ना। तो वेपोराइजेशन भी क्या होगा, बढ़ेगा, क्या होगा, बढ़ेगा, ठीक है ना। जैसे कुकर हमारे पास है, उसमें हम भोजन को जब पकाते हैं, फूड को कुक करते हैं, तो उसमें क्या है, वेपर बनते हैं जल्दी, और वो बंद होता है ऊपर से, जिसकी वजह से वेपर प्रेशर ज़्यादा होता है, और वेपर प्रेशर ज़्यादा होगा तो भोजन जल्दी पक जाता है। जैसे देख लीजिए, as the temperature increases, kinetic energy molecule increases, vaporization increases, vapour pressure increases quantitatively. ये यहाँ तक याद करना आपको बस, ये थोड़ी सी आगे लेवल की बात है। तो यहाँ पे देखो क्या बताया गया है, जैसे मेरे पास ये कोई बर्तन था, इस बर्तन के अंदर ये लिक्विड था, मैं इसको गर्म और कर दूँ भाई ऊपर से, तो जो वेपर बन रहे थे उनकी बनने की प्रक्रिया फास्ट हो जाएगी। क्यों? मॉलिक्यूल्स इधर उधर जल्दी भागेंगे, काइनेटिक एनर्जी मॉलिक्यूल्स की क्या होगी, ज़्यादा होगी, इसकी वजह से वेपर भी क्या होंगे, ज़्यादा वेपर बनेंगे, जिसकी वजह से वेपर प्रेशर क्या हो जाएगा, इंक्रीज होगा, वेपर प्रेशर बढ़ जाएगा। अंडरस्टैंड? चलिए आगे भी बताया गया है यहाँ पे इसी टॉपिक में, quantitatively the effect of temperature on vapour pressure was explained by, इसकी क्वांटिटी अगर निकालनी हो तो ये एक क्लेसियस क्लेपरन, यानी क्लेसियस क्लेपरन हमारे क्या हैं, उनके द्वारा बनाई गई एक इक्वेशन थी, इसको प्रपोज किया गया था। Log of P two by P one is equal to delta H enthalpy change divided by two point three zero three R और one by T one minus one by T two. ये चीज़ बताई गई थी भाई, ये एक फार्मूला है, इसमें से हम इसकी क्वांटिटेटिव वैल्यू निकाल सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। Note, to measure the vapour pressure of each liquid of solution, partial pressure of each component of liquid manometer can not be used.
अब इसने क्या बोला, यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब हमारा ये फैक्टर है जो वेपर प्रेशर को निकालने के लिए हमने यूज़ किया था मैनोमीटर का। क्या मैनोमीटर, ये ब-, बताया गया इन्होंने, क्या मैनोमीटर प्रत्येक कंपोनेंट का पार्शियल प्रेशर निकाल सकता है? बताओ क्या बात कही इन्होंने, क्या मैनोमीटर प्रत्येक कंपोनेंट का पार्शियल प्रेशर मेजर कर सकता है? इन्होंने बोला कि manometer can not be used because it will calculate the total pressure of the solution. To overcome this problem Raoult law proposed. देखो भाई क्या बोला गया, इसको समझो, एक डायग्राम से समझाते हैं, देख लीजिए। इन्होंने बोला है कि मान लो हमारे पास कोई ये वेसल है भाई, इसके अंदर क्या है, मेरे पास कोई भी गैस भरी हुई है, सॉल्यूशन भरा हुआ, कुछ भी है, मान लो सपोज करो कई चीज़ें भरी हुई हैं। तो यहाँ पे जो मैनोमीटर लगा हुआ है वो क्या करेगा, इसमें सॉल्यूट भी है सपोज करो, इसमें सॉल्वेंट भी है, ठीक है। तो क्या ये सॉल्यूट और सॉल्वेंट का अलग-अलग वेपर प्रेशर निकालेगा क्या? नहीं, मैनोमीटर तो इकट्ठा निकालेगा, पीटी, पी ऑफ टी का मतलब टोटल प्रेशर निकालेगा, है ना, सॉल्यूशन का प्रेशर निकालेगा ये। तो ये गड़बड़ हो गई भाई यहाँ पे, क्या कि मैनोमीटर से तो सॉल्यूशन का ही प्रेशर निकलता है, तो पार्शियल प्रेशर कैसे निकाला जाए फिर? तो हमारे पास एक साइंटिस्ट आए रॉल्ट्स, जिन्होंने एक लॉ प्रपोज किया जिसका नाम था RAOLUT'S law. This law is very important for your exams. तो याद रखें पेपर में ना हंड्रेड वन परसेंट पूछा जाता है भाई रोल्ट्स लॉ को, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो इसको समझो एक बार, ये क्यों इसकी ज़रूरत पड़ी है तो आप समझ ही गए होंगे, क्योंकि मैनोमीटर यहाँ पर फेल हो गया था इसका प्रेशर, जो वेपर प्रेशर है वो बताने में, पार्शियल प्रेशर को बताने में प्रत्येक कंपोनेंट का अलग-अलग नहीं बता पाया था, तो इसलिए हमें ज़रूरत पड़ी रोल्ट्स लॉ की। तो रोल्ट्स लॉ पे ये टॉपिक ख़त्म हो जाएगा इसकी करैक्टरिस्टिक्स पे। तो आज का टॉपिक समझ लो, इंपॉर्टेंट टॉपिक यही है बच्चों। और इस टॉपिक से पहले जितना भी आपको अब तक बताया है वो सारा क्यों बताया है, because वो बेसिक है। रोल्ट लॉ तभी समझ पाओगे जब वो आप पढ़ लोगे। तो कई बच्चे क्या सोचते हैं कि ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है बस इसको पढ़ लेते हैं हम। अरे पिछला पढ़ोगे, बेसिक जब क्लियर नहीं होंगे तो एडवांस कैसे पढ़ पाओगे, फिर उसका रटाफिकेशन करोगे, फिर पेपर में देखो कितनी चीज़ें रट सकते हो। बताओ, कोई लैपटॉप की मेमोरी थोड़ी आपके माइंड में कि भाई इतने टीबी है और उसको आपको रट लोगे सारी चीज़ें, तो वहाँ पे सारी चीज़ें पजल हो जाएंगी और एक दूसरे से स्लिप हो जाएंगी भी माइंड से आपके। इसलिए आप देखो रोल्ट्स लॉ को समझो और इससे पहले वाले फैक्टर को भी एक बार देख लेना। वीडियो लेक्चर बनाने का फ़ायदा क्या है, वीडियो लेक्चर से आप क्या है, किसी भी टाइम कोई भी प्रॉब्लम है, जैसे क्लास में तो क्या है टीचर एक बार बताएगा, दोबारा पूछोगे तो दोबारा भी बता देगा, लेकिन दस बार पंद्रह बार पूछोगे तो कोई थोड़ी बताएगा बार बार भाई। वीडियो लेक्चर को तो आप चाहे सौ बार यूज़ कर लो, है ना। ये इसलिए आपको कंफर्टेबली स्टडी हो आपकी बिल्कुल, इसीलिए वीडियो लेक्चर बनाए गए हैं आपके। और आपको कोई भी दिक्कत है वीडियो लेक्चर से रिलेटेड तो आप डिस्कस भी कर सकते हैं भाई, मेथड भी चेंज किया जा सकता है। किसी को हिंदी में प्रॉब्लम है तो बताओ भाई, इंग्लिश टू इंग्लिश कर देंगे। किसी को इंग्लिश में प्रॉब्लम है तो मिक्स क्लास हमारी चलती ही है, ठीक है, बाईलैंग्वेज क्लास चलती है अपनी, इसमें बच्चे इजीली समझ पाते हैं इसीलिए। तो RAOLUT'S law, what do you mean by Raoult's law? Raoult का नियम क्या है भाई? अकॉर्डिंग टू दिस लॉ, अभी नहीं समझ में आएगा, देखो डेफिनेशन पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है, पहले समझो डायग्राम। रोल्ट्स लॉ ने क्या किया, रोल्ट्स ने क्या किया, एक सॉल्यूट ले लिया भाई इसने, ये सॉल्यूट ले लिया, अलग अलग कलरों से डिफाइन करूँगा मैं इसको। इस सॉल्यू मान लो उसने क्या ले लिया, प्योर सॉल्यूट ले लिया भाई, ठीक है। इस सॉल्यूट का नाम था सॉल्यूट ए, और इस सॉल्यूट पे भी क्या है, कुछ वेपर बने थे, तो इन सॉल्यूट का जो वेपर प्रेशर था ना वो था पी नोट ए। क्या बोलूँगा मैं इसको, पी ए नोट भी बोल सकते हो, पी नोट ए बोल दिया मैंने इसको, पी नोट ए मतलब इस सॉल्यूट ए का जो वेपर प्रेशर है, प्योर सॉल्यूट का नोट का मतलब ये जीरो सी लगी हुई है ना पी के ऊपर, ये इसका मतलब है प्योर बच्चों, याद रखियो प्योर, बार बार नहीं बताई जाएगी ये बात, प्योर। तो प्योर सॉल्यूट का जो वेपर प्रेशर है मैंने ऊपर लिख दिया कितना है, पी नोट ए। तो याद रखो, देखो क्या बताया, ये मेरा सॉल्यूट है प्योर, इसके ऊपर कुछ वेपर बने हुए हैं, और दूसरा मैंने मान लिया है, दूसरा मान लिया मैंने क्या है, ये देख लीजिए, सेकंड मैंने मान लिया है ये वाला, इसको मैं मान लेता हूँ सोलवेंट बी, इसके वेपर बना दिए भाई हमने अलग कलर से, ठीक है। तो ये सोल्यूट ए है, ये सोलवेंट बी है, ये भी प्योर है, इसका vapour pressure P naught B है, है ना। तो मैंने क्या करना है अब, इन दोनों को इंटरमिक्स करना है भाई, और मिक्स कैसे करूँगा मैं, इन्हीं में से कोई उठा के दूसरे बीकर में डाल दूंगा। जैसे मैंने ये वाला बीकर उठा के इसमें डाल दिया, तो बड़ा वगैरह नहीं बनाना आपको, कभी सोचो कि इन दोनों को मिलाओगे तो इससे बड़ा बीकर चाहिएगा, नहीं। मैंने क्या किया, इसी सेकंड वाले बीकर में ही डाल दिया मैंने इसको। ये देखो, इसमें डालने के बाद क्या हो गया बच्चों, ध्यान से देखें एक बार। मान लो ये सॉल्यूशन इस तरह का है और इसके वेपर ये हैं, ठीक है। मिक्स करेंगे तो ये सॉल्यूशन कौन सा था अपना, सॉल्वेंट बी था, तो सॉल्वेंट यानी कि ए प्लस बी बन जाएगा सॉल्यूशन। पहले तो प्योर था, क्या अभी भी प्योर है बच्चों? जब भाई मिक्स कर दिया तो प्योर कैसे होगा, है ना। जब हमने मिक्स ही कर दिया तो अब इसका जो प्रेशर है और इसका जो सारा मतलब सारी सिचुएशन क्या हो जाएंगी, इसकी चेंज हो जाएंगी, ठीक है। तो देखिए सेकंड वाला मैंने यहाँ पे मिला दिया भाई, सेकंड वाला क्या कर दिया बच्चों, ये मिला दिया।
यहाँ पे मिला हुआ है, जब मिक्स करोगे तो आप इसके वेपर ये बन गए वही, ठीक है, समझ में आया ना इतना। तो यहाँ पे जो मेरे पास क्या था, ये जो इस टाइप का कलर था वो पी नोट बी था, उसका प्रेशर इस टाइप का कलर था वो पी नोट ए था। तो यहाँ पे क्या मान लूँ मैं, नंबर ऑफ मोल्स मान लिए मैंने इसकी, कुछ भी मान लो आप, number of moles N A, इसके number of moles N A मान लिए, सॉल्यूट के सॉल्वेंट के एन ऑफ बी मान लिए, सॉल्यूशन बन गया मेरा ए प्लस बी, है ना, बन गया ना। तो अब ध्यान से देखें, अब आपको समझ में आ जाएगा ये क्या चक्कर है और ये किस तरह से हमारा समझना हमने, ठीक है। तो देख लीजिए एक बार, अकॉर्डिंग टू दिस लॉ, अब समझ में आ जाएगा बच्चों। According to this law vapour pressure of any component of liquid solution, इस लॉ के अनुसार किसी भी लिक्विड सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर, मैंने मान लिया फर्स्ट वाले का पी ऑफ ए है, सेकंड वाले का पी ऑफ बी है, ये वेपर प्रेशर है, प्योर नहीं है भाई, ये वेपर प्रेशर किसी का भी है। क्या बोला मैंने, according to this law vapour pressure of any component, any component का मतलब let P of A is the vapour pressure of किसका, सॉल्यूट, और P of B is the vapour pressure of solvent. आगे देखें, ऑफ लिक्विड सॉल्यूशन, दोनों लिक्विड सॉल्यूशन है, यस, इज द प्रोडक्ट, वो गुणा है इनकी, इज इक्वल टू, यानी मैं ऊपर लिखता चलता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। देखो इसने क्या बोला कि vapour pressure of any component of liquid solution is equal to product of, किस किस की प्रोडक्ट है बच्चों, ध्यान से देखो, mole fraction of same component, mole fraction मान लिया मैंने इसका कितना है, पी ऑफ ए पे मोल फ्रैक्शन लगा हुआ है एक्स ऑफ ए, ठीक है, तो mole fraction of that component into किसकी मल्टीप्लाई है, mole fraction of same component in the liquid state and vapour pressure of the same component in pure state, pure state का वेपर प्रेशर उसी कंपोनेंट का, देखो समझ में आ जाएगा। अब देखो ध्यान से क्या बोला कि vapour pressure of any component, ठीक है, मान लो मैंने पी ऑफ ए का वेपर प्रेशर मान लिया, किस किस की गुणा है भाई, mole fraction of that component, उसी कंपोनेंट का P of A X of A, X of A mole fraction होता है ना, सभी बच्चे जानते होंगे, इनटू प्रोडक्ट है किसका, vapour pressure of that component, उसी कंपोनेंट का वेपर प्रेशर प्योर स्टेट में, मैंने पी नोट बताया था ना प्योर स्टेट में, ये है RAOLUT'S LAW. इसी तरह से आप पी ऑफ बी निकालोगे तो क्या आ जाएगा बच्चों, X of B into P naught B, है ना। देखो नीचे, अब मैंने आपको मोल फ्रैक्शन निकालना सिखाया था, दोबारा देख लो। मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट किसके बराबर आ जाएगा, number of mole of solute divided by total number of mole of solvent, या फिर सॉल्यूशन पूरे के पूरे सॉल्यूशन के नीचे। यहाँ पे एक्स ऑफ बी किसके इक्वल आ जाएगा, N of B by N of A plus N of B. समझ गए ना, यहाँ तक क्लियर हुआ होगा सभी बच्चों को।
अब देखिए ये पेज थोड़ा सा ऊपर की तरफ चला गया है, फोर्टीन्थ पेज हमारा ऊपर है, इसको देखें अब हम ध्यान से। अब हम डिस्कशन करते हैं फोर्टीन्थ पेज का भी। तो यहाँ तक हमने कर लिया है वेपर, ये जो RAOLUT'S LAW की डेफिनेशन, डेफिनेशन तक हम पहुँचे थे भाई। अब हम इस वेप, RAOLUT'S LAW को क्या है वेरीफाई करेंगे, बिल्कुल डिराइव करेंगे, इसको डेरिवेशन देखेंगे इसका किस प्रकार इसको प्रोसीड करना है और किस प्रकार से हमने इसमें आगे बढ़ना है। देखिए पार्शियल प्रेशर ऑफ, अब देखो partial pressure of solute P of A है, RAOLUT'S LAW के अनुसार क्या आ गया भाई, X A into P naught A, understand. Partial pressure of solvent B, P of B is equal to X B into P naught B. Measurement of vapour pressure, अब देखो ये टॉपिक हमारा यहाँ तक डेफिनेशन थी केवल, अब हम इसकी मेजरमेंट करेंगे। Measurement of vapour pressure of liquid liquid solution, और लिक्विड लिक्विड सॉल्यूशन भी कैसे हैं, वोलेटाइल हैं भाई, कैसे हैं, वोलेटाइल। तो RAOLUT'S LAW आज हम पढ़ेंगे वोलेटाइल के लिए, कल हम पढ़ेंगे फिर नॉन वोलेटाइल के लिए। According to RAOLUT'S LAW P of A is equal to X A P naught A, P of B is equal to X B P naught B. सभी बच्चे समझ गए होंगे क्या चीज़ है ये। ये इक्वेशन फर्स्ट मान ली है, सेकंड मान ली भाई। यहाँ पे मैंने लिख भी दिया है नीचे, for your better understanding I write that here, P of A is equal to partial vapour pressure of solute in solution, solute का वेपर प्रेशर है partial vapour pressure. P of B is equal to partial vapour pressure of solvent in the solution. P naught A is equal to vapour pressure of pure sol, vapour pressure of solute in pure state, और P naught of B vapour pressure of solvent in pure state. P of A mole fraction of solute in solution, P X of A हमारा क्या था, mole fraction of solute in solution. So जानते हो आप सभी चीज़ों को, इनको इसलिए फास्ट करवा रहा हूँ आपको। X of B mole fraction of solvent in solution, तो ये सारी चीज़ें आप पहले भी जानते होंगे। अप्लाई कर देता हूँ मैं आगे टॉपिक में, आपको applying Dalton's law of partial pressure. बच्चों याद करो इलेवंथ में मैंने आपको बहुत अच्छे से इस पे न्यूमेरिकल भी करवाए थे आपको, और डाल्टन्स का लॉ था जो पार्शियल प्रेशर का वो बताया था। यहाँ पे केवल अप्लाई अप्लाई करना है भाई। इस लॉ के अनुसार पी ऑफ टी यानी टोटल प्रेशर किसके इक्वल होता है, sum of all component of partial pressure, sum of all components partial pressure, जितने भी कंपोनेंट का पार्शियल प्रेशर है। जैसे P of T is equal to मान लो तीन कंपोनेंट है मेरे पास, P one small P one plus P two plus P three, तीन पार्शियल प्रेशर है, यानी total pressure sum of individual partial pressure के बराबर होता था ना डाल्टन्स लॉ में। तो यहाँ पे तो मेरे पास दो ही हैं बच्चों, कौन कौन से, पी टी पी टी तो क्या हो गया सॉल्यूशन का प्रेशर, टोटल प्रेशर बच्चों, मैं इसको पी एस लिखूंगा बार बार। P S is equal to P of A जमा P of B, P S is equal to P of A जमा पी ऑफ बी, यानी यहाँ पे देखो ध्यान से पी एस किसके इक्वल आ जाएगा मेरा, पी ऑफ ए और पी ऑफ बी की वैल्यू देखो कहाँ है, ऊपर है भाई, ये रही।
ये रही दोनों वैल्यू। पी ऑफ ए की वैल्यू पुट कर दो, पी ऑफ बी की वैल्यू पुट कर दो, यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये देखो बच्चों, X A into P naught A plus X B into P naught B, third equation आ गई भाई। अब हम बाइनरी सॉल्यूशन के लिए बात करेंगे, तो बाइनरी सॉल्यूशन में हमने एक फार्मूला पढ़ा था पिछले टॉपिक में कि बाइनरी सॉल्यूशन के लिए जो मोल फ्रैक्शन का सम होता है वो वन के इक्वल होता है। फ्रैक्शन का मतलब एक में से ही तो है ना, ये सॉल्यूट है सॉल्वेंट है, एक में तो एक में से ही लिया जाएगा, ठीक है। तो X of A plus X of B किसके इक्वल आ गया बच्चों हमारा, X of A plus X of B is equal to one, X B निकालना हो तो वन माइनस एक्स ए, है ना। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, अभी फोर्थ इक्वेशन को थर्ड में पुट कर दूँगा बच्चों। ये मेरी फोर्थ इक्वेशन आ गई है ये, और मैं इसको थर्ड में पुट करना चाहता हूँ, मतलब मेरा मेन रोल यहाँ पे क्या है, I want to put the value of X B near this P naught B. X B की वैल्यू मैंने यहाँ पे क्या पुट कर देनी है, वन माइनस एक्स ए, बाकी सारा सेम रखना है। चलिए कर देते हैं पुट, क्या मिलेगा, P naught of P of S is equal to X A P naught A plus यहाँ पे एक्स बी की जगह पे मैंने वैल्यू पुट कर दी किसकी, देखो बच्चों देख लेना, one X B is equal to one minus X of A, ये वैल्यू मैंने यहाँ पुट कर दी भाई, समझ गए ना। अब क्या करें, कुछ भी नहीं करना, इसके अंदर मल्टीप्लाई कर दो बच्चों, इसके अंदर एक के साथ होगी और फिर एक्स ए के साथ होगी, तो क्या जाएगा, P naught A X A P naught A plus यहाँ देखो पी नोट बी को वन से करोगे तो पी नोट बी बन जा पी नोट बी, माइनस का साइन बीच में है, इन दोनों की मल्टीप्लाई एक्स ए गुणा में पी नोट बी, है ना, बस अंदर मल्टीप्लाई की है इसकी और कुछ नहीं किया। आगे चलिए क्या करें, देखो क्या करूँ, पी, पी नॉट ऑफ यानी P of S total pressure of solution, P naught of B मैं थोड़ा सा आगे ले आया, पी नोट बी आगे ले आया और इसको मैंने यहाँ पे लिख दिया। बस मैंने कुछ भी नहीं किया बच्चों, पजल होने वाली बात नहीं। देखो इनको आगे पीछे करके लिख दिया बस, पी नोट बी आगे लिख दिया plus X A P naught A यहाँ पे लिख दिया, minus X A P naught B यहाँ पे मेरा नीचे है। अंडरस्टैंड? इसको थोड़ा सा क्लैरिफाई करके लिख दो। अब मैंने इसको मॉडिफाई क्यों किया, देखो सिंप्लीफाई इसलिए किया मैंने इसको ताकि आप समझ जाओ। अब यहाँ पे कुछ कॉमन आता होगा ज़रूर, देखिए P naught B as it is है, दोनों में एक्स ए कॉमन है बच्चों, देखो यहाँ पे भी एक्स ए यहाँ पे भी एक्स ए, तो एक्स ए मैंने कॉमन ले लिया, कॉमन लेने के बाद अंदर क्या बच गया, directly P naught A minus P naught B, तो ये मेरा पी ऑफ एस आ गया। क्या आ गया, पी ऑफ एस। यही रिजल्ट है मेरा बच्चों किसका, this is my result of RAOLUT'S law of partial, RAOLUT'S law for calculating the partial pressure of each component. यहाँ तक क्लियर हुआ आपको? चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा पेज ये है, I think it is fifteenth page. चलिए देख लीजिए इसमें। अभी अगर आपको ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करनी है किसकी, लिक्विड लिक्विड सॉल्यूशन के, यानी RAOLUT'S LAW की ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन आप करोगे तो ग्राफ पे कैसे शो करोगे, कई बच्चों को प्रॉब्लम होती है भाई ग्राफ में। तो first thing is that this graph is Vapour pressure versus mole fraction, यानी इस ग्राफ में वेपर प्रेशर और मोल फ्रैक्शन के बीच में ये ग्राफ मेरा बना हुआ है। यहाँ पे मेरा वेपर प्रेशर है बच्चों, इस डायरेक्शन में वेपर प्रेशर बढ़ेगा, और यहाँ मेरा क्या है, नीचे की तरफ देखोगे तो आप यहाँ पे मोल फ्रैक्शन है, ठीक है। ये दो चीज़ों के बीच में ग्राफ है। सपोज करो, देखो समझो, मोल फ्रैक्शन है एक्स ए का सौ परसेंट मान लिया मैंने, यहाँ पे अगर सौ परसेंट एक्स ए का है तो यहाँ पे मोल फ्रैक्शन एक्स बी का सौ परसेंट होगा। यहाँ पे एक्स बी का कितना होगा, जीरो। जब एक्स ए का सौ परसेंट है तो एक्स बी का कहाँ से होगा, जीरो होगा। यहाँ पे एक्स बी का सौ परसेंट था तो एक्स ए का क्या होगा, जीरो। ये तो चीज़ समझ में आ गई होगी, मोल फ्रैक्शन। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे क्या करता हूँ, एक्स बी हंड्रेड परसेंट है तो मैं क्या करता हूँ, इसके अंदर मिलाता हूँ दूसरा कंपोनेंट। तो जब मैं कंपोनेंट मिलाऊंगा तो इसका वेपर प्रेशर बढ़ेगा, मोल फ्रैक्शन भी बढ़ेगा भाई, ये बढ़ गया वेपर प्रेशर, है ना। अब मैंने क्या लिख लिया, एक्स ए जो मेरा एक्स ए है ना, जो मोल फ्रैक्शन है सोल्यूट का, उसका वेपर प्रेशर मैंने मान लिया पी नोट ए, और जो एक्स बी है मेरा उसका वेपर प्रेशर मान लिया मैंने पी नोट बी। ये तो सोलवेंट का बच्चों आप जानते हो, और ये किसका है, सोल्यूट का वेपर प्रेशर प्योर स्टेट में, है ना। तो सोलवेंट का थोड़ा सा ऊपर लोगे आप, देखो ये थोड़ा सा नीचे और ये थोड़ा सा ऊपर। जनरली सोलवेंट का ऊपर ही लिया जाता है, थोड़ा सा ज़्यादा होता है ना सोलवेंट का वेपर प्रेशर, इसीलिए। समझ गई क्या बताया मैंने कि ऊपर क्यों लिया, एक पॉइंट ऊपर रख लिया, एक नीचे, बैलेंसिंग नहीं है ना, तो इसलिए रखा है क्योंकि ये सोलवेंट का वेपर प्रेशर है, कुछ ज़्यादा होगा, सोल्यूट का तो कुछ कम होगा। सपोज करो मैं यहाँ क्या करता हूँ, इस सोलवेंट के अंदर सोल्यूट मिलाता हूँ, यानी एक्स बी हमारा सौ परसेंट है तो यहाँ पे क्या है, इसकी वैल्यू बढ़ेगी, वेपर प्रेशर इसका यहाँ पे इतना हो गया। जब मैं इस, इसके अपोजिट इसकी वैल्यू बढ़ाता हूँ तो यहाँ पे वैल्यू बढ़ेगी इसकी, यहाँ तक पहुँच जाएगी। इसका मतलब क्या है बच्चों, ये जो ग्राफ है मेरा, देखो दोबारा बताता हूँ, फर्स्ट वाला जो ग्राफ है ये, यहाँ पे क्या वैल्यू हो गई हमारी, P naught P of A, यानी पार्शियल प्रेशर हमारा किसका आ गया, ये किसका आ गया भाई, सोल्यूट का। P of A is equal to P naught of A into X A, एक कंपोनेंट। अब चलिए समझिए, ये सेकंड कंपोनेंट हमारा यहाँ तक, तो यहाँ पे वैल्यू किसके बराबर आ गई, पी नोट, ये sorry P of B is equal to X B plus P naught B. यहाँ पे पी ऑफ ए की वैल्यू थी, यहाँ पे पी ऑफ बी की वैल्यू है। अब मैं क्या कर देता हूँ बच्चों, देखो ये मैंने इस तरह से बनाया है, यहाँ पे मैंने P of P naught A माना है और यहाँ पे मैंने ऊपर थोड़ा सा पी नोट बी माना है, ठीक है। ये एक्स बी है मेरा, ये एक्स ए है मेरा। मैंने जब इसको इसके साथ मिलाया, इसको इसके साथ मिलाया, तो एक वैल्यू ये आ गई, पी ऑफ ए तो ये आ गया अपना, और पी ऑफ बी ये आ गया। तो टोटल वैल्यू इसको ऐड अटैच करोगे, टोटल वैल्यू हमारी क्या आ जाएगी, पी, यानी टोटल वैल्यू मेरी हो जाएगी total P is equal to P of A plus P of B. क्या हो जाएगा बच्चों, total P is equal to, लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, देखो ये लिख रखा, P of S is equal to P of A plus P of B. समझ गए ना ग्राफ को, ये था मेरा ग्राफ इसमें, ठीक है।
तो आगे चलिए, आगे हम डिस्कशन करते हैं इसका, देख लीजिए। RAOLUT'S LAW is followed only, अब क्या है ये टॉपिक, क्या है मेरा, इस पे मैं शायद हेडिंग डालनी भूल गया भाई। हाँ, ये टॉपिक यहाँ पे लिख रखा है ऊपर, ये रहा देखो, some important characteristics of Raoult law for liquid liquid solution. RAOLUT'S LAW की कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं, कुछ गुणधर्म हैं जिनको फॉलो करना जरूरी है। तो देखिए कौन कौन से इसके प्रॉपर्टीज होती हैं। RAOLUT'S LAW is followed only by when the liquid involved in solution are completely miscible in each other and hence forming homogeneous mixture, है ना। ये बात समझ गए आप या नहीं? क्या बोला इसने कि ये RAOLUT'S LAW केवल उन्हीं लिक्विड सॉल्यूशन के लिए लगेगा जो आपस में मिश्रित होंगे। मिशिबल का मतलब है सम्मिश्रित, जो आपस में होमोजीनियसली मिल जाएँगे, है ना। जैसे मेरे पास ये एक बीकर था, ये दूसरा बीकर था, मैंने उनको मिक्स किया था इसके अंदर, तो इसका मतलब क्या था, ये मिक्स हो जाएगा तभी तो इस RAOLUT'S LAW की स्टडी होगी। अब मैं क्या कर रहा हूँ, ऑयल को मिला दूँ पानी में और फिर उसका वेपर प्रेशर निकालूँ, तो जब ये लिक्विड मिलते ही नहीं तो वेपर प्रेशर कैसे निकलेगा, बताओ आप खुद, है ना। तो ये कंडीशन थी। सेकंड देखें, vapour pressure, the vapour pressure are richer in component of solution which is more volatile, hence partial pressure of the component will be higher than the other that has a higher volatility. समझ में आया नहीं आया? इसको एक हमने कॉन्वॉल्व्स रूल बोला गया है। देखो समझो ध्यान से, इसने क्या बोला है, चीज़ बड़ी सिंपल है। इसने ये बोला है कि वेपर प्रेशर हमारा उसी का, उसी कंपोनेंट का ज़्यादा होगा सॉल्यूशन में जो ज़्यादा वोलेटाइल है। क्यों ज़्यादा वोलेटाइल होगा? तो जैसे मेरे पास ये है, ज़्यादा वोलेटाइल है, इसके वेपर जल्दी बनेंगे। वोलेटाइल का मतलब ज़्यादा वेपर बनेंगे उसके, वाष्पशील ज़्यादा होगा। तो जो ज़्यादा वेपर बनेंगे उसके, तो उसका पार्शियल प्रेशर भी क्या होगा बच्चों, ज़्यादा होगा, है ना। उसकी वोलेटिलिटी भी क्या होगी, वेपर बनाने की पावर भी क्या होगी, ज़्यादा होगी। ये चीज़ बताई गई और कुछ नहीं। अगला पॉइंट मेरा, to calculate the mole fraction of any component, any component in vapour phase we must apply the relation. ये क्या कह रहा है कि जो मोल फ्रैक्शन है किसी भी कंपोनेंट का, अगर आप वेपर फेज में निकालना चाहते हो, देखो लिक्विड फेज का मोल फ्रैक्शन मैंने एक्स ए और एक्स बी से मानना था, है ना। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, वेपर फेज का, मैं वेपर फेज का जो मेरे पास अ, क्या है मोल फ्रैक्शन है वो वाई ए और वाई बी से मान लेता हूँ, वाई ए और वाई बी से, ठीक है। तो बड़ा ईजी है, देख लेना एक बार। क्या करोगे, एक आइडियल गैस इक्वेशन होती है P V is equal to N R T, तो पी ऑफ ए ये चेंज हो गया और एन ऑफ ए चेंज हो गया, तो P of A V is equal to N of A R T, ये इक्वेशन बन जाएगी। P V is equal to किसके इक्वल आ जाएगा अपना, P of A is equal to V इसके नीचे चला जाएगा यहाँ पे, इस ये इक्वेशन फर्स्ट होगी। पी ऑफ बी किसके इक्वल हो जाएगा बच्चों, एन ऑफ बी हो जाएगा बस, वी नीचे R T, A same as it is बिल्कुल। अब टोटल प्रेशर हमारा सॉल्यूशन का क्या हो जाएगा, दोनों को ऐड कर देंगे बच्चों हम, और इन दोनों को ऐड करोगे तो दोनों में R T R T common है, यहाँ पे ले लिया मैंने कॉमन, अंदर क्या बच गया N of A plus N of B by V. Now first equation को डिवाइड कर देंगे थर्ड से, इस फर्स्ट इक्वेशन के डिवीजन में क्या कर देंगे हम, थर्ड इक्वेशन, इसको थर्ड से डिवाइड कर देंगे फर्स्ट को, तो क्या मिलेगा इसमें, dividing first and third equation we get simply P of A by P S. बड़ा सिंपल है, अभी देखते जाओ, P of A by P S, इस पी ऑफ ए की वैल्यू कितनी थी बच्चों ऊपर, N of A by V into R T रख दी, नीचे किसकी वैल्यू रख दी, पी एस की, ये रख दी, आर टी से आर टी कैंसिल आउट हो गया, वी से वी कैंसिल आउट हो गया, क्या बच गया मेरा पी ऑफ ए बाई, इधर तो ये है और इधर क्या बच गया N of A by N of A plus N of B. और ये क्या है अब की बारी मोल फ्रैक्शन है, गैसियस फेज में है, तो इसको वाई ऑफ ए मानना पड़ेगा। क्या मानना पड़ेगा, वाई ऑफ ए मान लिया मैंने। तो पी ऑफ ए किसके बराबर आ गया मेरा, क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा इसके नीचे वन करके, तो P of A is equal to Y A into P S, है ना। तो वाई ए की वैल्यू मेरी क्या आ जाएगी बच्चों यहाँ से, Y A is equal to किसके इक्वल है, P of A by P S, Y B किसके इक्वल आ जाएगा, P of B by P S, है ना। तो ये हमारा रिलेशन था एक। अगर आपको वेपर फेज में मोल फ्रैक्शन निकालना है तो ये फार्मूले लगेंगे दो। तो आज का टॉपिक पूरा हुआ भाई। Thank you, I hope you will understand easily. If you unable to understand this lecture, uh, repeat it, see again and again. This is so simple lecture and, uh, you will get every topic on your tips. Thank you, bye bye, have a nice day.